हेलो स्टुडेंट्स मैं संजे कुमार जा स्वागत करता हूँ आपको अपने चैनल पे आज का जो हमारा वीडियो होने जा रहा है वो वीडियो एक्षोली में बायो टेकनलोजी के अप्लिकेशन से रिलेटेड है और हम लोग बात करेंगे थेरेपेटिक परपस में इसका क्या यूज है मतलब मेडिशिनल परपस में इसका क्या यूज है तो देखिए बायो टेकनलोजी का एप्लिकेशन मेडिकल प्रपस में या जीन थेरापी में काफी ज्यादा है और इवेन इसका स्कूप भी बहुत ज्यादा है तो देखे मैंने बताया है आपको application of biotechnology in the field of effective therapeutic drugs देखरो लगबग 30 recombinant therapeutics जो है वो all over world में available है फिर हाल अभी जिसमें जिसमें अगर हम लोग बात करते हैं इंडिया में तो लगबग 12 जो है वो इंडिया में marketed है therapeutic drugs ये therapeutic drugs किस से related है तो ये actually में देखे हमोफिलिया से related है जिसमें factor 8 अबलेबल होता है cystic fibrosis का देखे ELISE किया जाता है DNA first से उसी तरह से bovine growth hormones production किया जाता है milk eldring hormone के लिए उसी तरह से देखे हमोलीन इसी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे हमोलीन के बारे में पढ़ेंगे हम लोग जो diabetes के लिए होता है interferon viral infection के लिए यूज किया जाता है तो ये शब अलग-अलग type के drugs इबलेबल हैं हमारे life में जो basically recommendant DNA technology के द्वारा develop किये गये है with the help of biotechnology तो आज हम लोग इस वीडियो में इन ही सारे चीजों के बारे में पढ़ेंगे especially हम लोग पढ़ेंगे हमोलीन के बारे में और मैं आपको बता दूँगा gene therapy के बारे में तो चलिए हम लोग बात कर रहे है genetic engineering engineered insulin इसी को हम लोग हमोलीन भी बोलते हैं तो देखिए genetically engineered insulin को समझने के लिए हम लोग को सबसे पहले उसके बारे में कुछ basic information की जानकारी होने चाहिए देखिए insulin जो है वो क्या है किस gene से control होता है तो जो gene insulin के production को control करता है वो हमारे 11th chromosomes के ऊपर available है ओके और यह किस purpose के लिए होता है तो diabetic person के लिए है ना कोई person अगर मालो diabetic है तो उसको हम लोग insulin देते हैं उसको हम लोग insulin का injection provide करते है generally यह insulin कहां से produce होता है तो normally अगर आफ देखोगे तो यह insulin produce होता है beta cell of islets of langer hands याद होगा आपको यह ना highlights of langer hands जो पाया जाता है pancreas के zone उसी के beta cell से इसका secretion होता है insulin का okay अब देखो एक diabetic patient के treatment के लिए जो previously insulin produce किया जाता था वो slaughtered cattle से produce किया जाता था या pig से produce किया जाता था और यह जो insulin है इसका side effect भी होता था वही मैंने बताया है कि these isolated insulin are limited एक तो इसका amount बहुत limited था अब बहुत सारे diabetic patient है तो ऐसे condition में insulin का production आसान नहीं था ओके और दूसरा क्या बहुत सारे लोगों में यह insulin जो था वो side effect भी पैदा करता था तो इसके लिए फिर क्या हुआ जरूरत पर ही हम लोग को biotechnologically insulin को product करने का है ना और इसका सबसे बड़ा जो process था वो था क्या recombinant DNA technology इसी process से हम लोगों ने क्या किया insulin का production किया लेकिन insulin के production में कुछ complications भी था complications क्या था कि जो human insulin produce होता है ना वो actually में pro-insulin होता मैं आगे इसके बारे में बात करूंगा पहले मैं कुछ बता दूँ आपको कि genetically engineered insulin जो था जिसको हम लोग humeline कहते हैं इसको सबसे पहले marketed और manufacture किया गया एक company के द्वारा जो एक American based company थी उसका नाम था Allie Lily और यह कब किया गया था 1983 में ओके यह सब information आपको याद रखना है चुकि नीट बगर में ऐसा questions आता है ओके तो Allie Lily के द्वारा इसको सबसे पहले manufacturing और marketing किया गया था अब हम लोग समझने जा रहे है mechanism of producing humeline आखिर यह कैसे produce किया गया था तो देखो एक scientist थे अपने नाम भी सुनाओगा Frederick Sanger है न हम लोग molecular basis of inheritance में इनके contribution को जान रहा है तो Frederick Sanger के द्वारा insulin के जो polypeptide sequence थे न उसको सबसे पहले बताया गया सबसे पहले उसको recognize किया गया तो क्या recognition में आया भाई यह recognition में आया कि actually में हमारे body में जो insulin पैदा होता है वो क्या है pro insulin है क्या है यह pro insulin है pro insulin करने का मतलब क्या कि insulin में 2 strands available है two strands insulin में available है एक strand को नाम दिया गया A और एक strand को नाम दिया गया B यह strand जो आपके थे वो लगभग 21 amino acid का strand है यह और B strand जो आप देख रहे हो यह 30 amino acid का strand है आगे मैं बताया हूँ इसके बाड़े में और यह दोनों strand एक दूसरे से जुरे हुआ होते हैं किस strand के दोड़ा तो C strand के दोड़ा यह दुनों का जो जॉइंट है ना एक दुसरे से वो किस से जुरा हुआ होता है यह है आपका C strand ओके तो यह इसको अमनों बोलते है C strand देखो यह हो गया A strand यह हो गया B strand यह हो गया C strand actually में यह polypeptide का strand और इसमें 31 amino acid available होते हैं और इसके बीच-बीच में पाया जाता है disulfide bond जो कि इस amino acid में जो sulfur compound होता है ना वो sulfur containing amino acid जो है वो आपस में disulfide bond का formation करते हैं यह हमारा क्या है inactive form of insulin है और जब यह active होता है तो यह C peptide जो आप देख रहे हो जिसको हम लोग linker peptide भी बोलते हैं यह linker peptide यहां से हट जाता है और यह हमारे kidney के द्वारा filter करके बाहर निकाल दिया जाता है C peptide जो होता है क्या होता है remove कर जाता है functional insulin के अंदर और इसको हमारा kidney क्या करता है filter करके urine के थो इसको बाहर निकाल देता है तो A और B जो है बापस में जुरा हुआ है किसके द्वारा disulfide bond के द्वारा now this A peptide and B peptide which are connected with the disulfide bond get functional insulin यह functional insulin है तो इस चीज के बारे में Frederick Sanger ने इसके sequence को लिपर्जेंट किया ओके देखे मैंने पीचे नीचे data दे दिया है आपका तीन टाइप का polypeptide है आपके human insulin में पाया जाता है या mammalian insulin में पाया जाता है A peptide, B peptide, C peptide A peptide जो होता उसमें 21 amino acid होता है B peptide जो होता उसमें 30 amino acid होता और C peptide में 31 amino acid होता और इस C peptide को हम लोग linker peptide बोलते हैं और यह दोनों peptide एक दुसरे से disulfide bond के द्वारा जुरा होता है तो important बात यह थी कि जब recombinant DNA technology की बात हो रही थी तो बात हुई कि क्या full insulin पैदा किया जा सकता है यही सबसे बड़ा complication था तो इस complication को दूर करने के लिए क्या किया गया कि दूनों type के जो peptides थे A peptide और B peptide यह दूनों का synthesis अलग अलग recombinant DNA के द्वारा किया गया by the using of E.coli as a vector एक और प्राब्लम था कि E.coli आपका prokaryotic है जबकि हमारा body क्या है eukaryotic है तो इस problem को भी deal किया गया by the using of reverse transcriptage तो चलिए आगे देखते हैं हम लोग इस बात को अब देखिए recombinant DNA technology में क्या किया गया देखिए सबसे पहले messenger RNA लेया गया किसका a peptide वाले gene sequence का और फिर messenger RNA लेया गया किसका b peptide वाले gene sequence का है ना ये दोनू को पर क्या यूज किया गया reverse transcriptage reverse transcriptage तो यूज करेंगे तो क्या बनेगा हमारा c DNA बनेगा complementary DNA जो मेरा है वो c DNA बन जाएगा तो ये बनेगा c DNA for a polypeptide और ये बनेगा c DNA for b polypeptide अब इसी c DNA को ये जो मेरा c DNA बनाना ये जो मेरा c DNA बनाना इसको bacteria के plasmid के साथ इसको क्या कर दिया गया जोर दिया गया है ना हम लोग यही तो देखते आए हैं हम लोग ने जो recombinant DNA टेक्नोलोजी पढ़ा है उसमें यही तो पढ़ा है कि हम लोग bacterial plasmid के साथ इसको क्या कर देते हैं टैक कर देते हैं जोर देते हैं अब क्या होगा इसका multiple copies तयार होगा वही हुआ देखिए introducing the ecoli plasmid ecoli plasmid पे जब हम इसने इसको जोर दिया तो हमारा क्या बन गया recombinant DNA अब यह मेरा recombinant DNA बना A polypeptide के लिए और यह मेरा recombinant DNA बना B polypeptide के लिए अब देखो इससे क्या हुआ हमने synthesize कर लिया A polypeptide को और B polypeptide को और finally इस दोलों polypeptide को हमने क्या किया cDNA के साथ इसको match कर दिया जोर दिया और इसको introduce कर दिया किसके अंदर जो भी पेसेंट है उस पेसेंट के अंदर हमने इसको introduce कर दिया और इसका meditation के रूप में हम use करते हैं तो इसी technology का use करके जो LA lady company थी ना उसने बनाया artificial insulin जिसको humulin भी नाम दिया गया तो अब आप समझ गया होंगे कि how does recombinant DNA technology is responsible for production of human insulin ओके चलिए अगे बढ़ते हैं हम लोग अब हम लोग बात करने जा रहे हैं gene therapy का देखिए gene therapy को अगर आप देखिएगा तो आपके incirati में plus two label में बताया गया है ADA, adenosine deaminase deficiency जो होता है ना उसी के बारे में बात किया गया है तो हम लोग उसी से related topic देख रहे हैं यहाँ पर ओके तो चलिए देखते हैं देखिए gene therapy देखो gene therapy को समझने के लिए हम लोग को यह समझना है कि एक normal gene क्या करता है? एक normal polypeptide पैदा करता है by the means of transcription and translation और वो क्या करता है? एक normal traits develop करता है living organism के अंदर अगर यह gene mutated हो गया अगर इसमें कोई changes आ गया तो क्या होगा? यह abnormal polypeptide पैदा करेगा अब जब abnormal polypeptide पैदा होगा तो abnormalities भी तो counts करेगा and that abnormalities is considered as disease तो कहीं न कहीं यह बात biotechnology या genetic system के द्वारा molecular genetics के द्वारा हम यह समझ रहे थे कि हमारे body में अगर कोई disease cause होता है तो उसके लिए कोई enzyme या तो responsible होता है या हमारे body में वो particular type का enzyme नहीं काम करता है इसी के बज़ा से वो disorder पैदा होता है तो अगर हम उस gene को क्या कर दें treat कर दें अगर हम इस gene को ही treatment दे तो हमारा यह disease भी treated हो जाएगा कुछ इसी concept पर यह काम करता है तो देखिए वही बताया गया है thus by controlling the expression of gene we can control particular disease जो mutated gene है हमारा अगर हम उसको control कर लें तो हम disease को भी control कर सकते हैं अब देखिए in this method we apply the mechanism of corrective gene during zygotic or embryonic stage देखो corrective gene जो होता है न वो generally zygotic or embryonic stage में ज्यादा functional होता है ऐसे normal case में भी वो functional हो सकता है लेकिन यह इस stage में चुकि ज्यादा functional इसलिए होगा क्योंकि एक बार बनने के बाद यह regularize कर जाएगा अपने आप यह बनना शुरू हो जाएगा हम लोग इसको आगे पर हम मैं आगे इस पर बात करूंगा आप से अब देखिए corrected gene फिर हम लोग क्या करते हैं introduce कर देते उस person में पहले हमने उस gene को correct किया और correct करने के बाद उसको फिर से बापस पेसेंट के अंदर डाल दिया introduce कर दिया for operating normal function तो इस तरह का काम करते हैं अब देखिए इसको हम लोग example के थुरू समझेंगे आगे अब देखो क्या है वाई तो तो normal vector जो इसमें use किया जाता है यह भी क्या है recommend DNA technology का यह process है तो इसमें जो हम लोग normal vector use करते है न वो normal vector actually में retrovirus होता है हम लोग retrovirus का use करते हैं तो देखिए मैंने इसका example दिया है आपर देखो in 1990 में 4 years एक girl थी जिसमें ADA deficiency disease जो था वो diagnose किया गया है एडी यह क्या होता है एडीनो साइन डी एमिनेज डी एमिनेज होता है यह तो एडीनो साइन डी एमिनेज जो system था इस enzyme के deficiency की बज़ा से क्या होता है देखिए normal process of ADA regulating gene जो होता है वो कहां present होता है bone marrow में सबसे पहले आप इसका normal process समझ लेजिए कि सबसे पहले यह gene जो available होता है जो इस gene जो इस enzyme को regulate कर रहा है वो gene जो होता है न वो bone marrow को effect करता है क्या effect करता है lymphocyte का production के लिए और यह lymphocyte इस enzyme की बज़ा से यह lymphocyte जो होता है वो B और T cell आपने यह आपको याद होगा B और T cell टाइब का lymphocyte पहले जाता है जो B cell होता हूँ antibody का formation करता है और T cell क्या होता है helper cell होता है न तो यह B और T cell के function को regulate करता है actually में इसका synthesis ही करता है है न यह जो adenosine deaminate जो है वो lymphocyte को trigger करता है for synthesis of B lymphocyte और T lymphocyte actually में वो transform करने में help करता है अब अगर इस gene में कोई problem आता दे कि any problem in ADA gene unable to synthesize B or T cell जब ADA gene जो आपका है उसमें कुछ गरबड़ी आ गई तो यह B और T cell का synthesis नहीं होगा और जब B और T cell का synthesis नहीं होगा तो ऐसे condition में उस person की immunity जो होगी न वो क्या हो जाएगी लॉस कर जाएगी वह है दस द परसन सफर फ्रम SCID SCID क्या होते है severe combined immune deficiency है न तो severe combined immune deficiency से वो ग्रसित हो जाएगा और वो person survive नहीं कर सकता है अपने long life को ओके तो देखिए वह है मैंने बताया है आपको कि due to due to SCID patient has less chance of survival उसका survival का chance बहुत कम होगा तो हम लोग इसको treat कैसे करते है what are the treatment given during 1990 to that four years girls उस four year girls में क्या treatment दिया गया था भाई तो देखिए इसमें क्या किया जाता है कि lymphocyte जो है न वो affected person का ले लिया जाता है affected person का lymphocyte extract कर लेते हैं हम लोग और एक normal जो lymphocyte है उससे हम ADA gene को update करते हैं है और उसको vector के साथ हम tag कर देते हैं और vector के साथ tag करने के बाद उसको हम क्या करते हैं उसका manufacturing करते हैं मतलब उसके amount को बढ़ाते हैं और बरहाने के बाद उसको फिर finally उसी lymphocyte में बापस से देको introduce into lymphocyte बापस से उसको lymphocyte में introduce कर देते हैं okay after the treatment of ADA gene normal ADA gene to that particular lymphocyte हम उस lymphocyte को बापस क्या करते हैं patient के अंदर introduce कर देते हैं देखे infuse with patient blood patient के blood में डाल देते हैं उसको अच्छा यह lymphocyte का source क्या हो सकता है bone marrow हो सकता है bone marrow से आप ले सकते हो इस cell को okay और जब हम उसके patient के अंदर introduce कर देंगे तो क्या होगा enzyme produce होगा enzyme कौन सा होगा ADA और वो enzyme क्या करेगा वो enzyme B cell और T cell को synthesize करेगा और जब B cell और T cell का synthesize होगा तो SCID क्या हो जाएगा recover हो जाएगा ना उस person में जब B और T cell बन गया तो immunity उसकी अच्छी होने लगेगी को सुधर जाएगी उसकी immunity अब देखो अगर वो patient जैसे मैंने बताया four year girl थी तो four year girl में तो यह फिर जब किया गया तो क्या हुआ भाई एक्छली में यह process regular interval of time पे किया जाना चाहिए क्योंकि उसके अंदर already क्या हो चुका है पहले से सारी cells बन चुके हैं लेकिन अगर यही चीज को हम लोग embryonic stage में करते हैं या zygotic stage में करते हैं तो हम कहीं ज़्यादा अच्छा result obtained कर सकते हैं as compared to young ones तो इस तरह से उस particular girls का treatment किया एक बार फिर से मैं समझा देना चाहता हूं कि हमने क्या क्या किया इसमें हम क्या करते हैं lymphocyte लेते हैं उस affected person का from the bone marrow or different part of the cell even body fluid से ले सकते हैं lymphocyte और उस lymphocyte के अंदर हम introduce कर देते हैं normally ADA isolated gene which are recombinate by vector retrovirus retrovirus vector के साथ उसको हम लोग treat करके उसको proper sequence में ला करके और फिर हम उसके अंदर वो जो isolated lymphocyte था ना उसके अंदर उसको introduce कर देते हैं और इस isolated lymphocyte में जब हम ये gene introduce कर दिये मतलब recombinate वाला जो था उसको introduce कर दिये उसके बाद क्या करते हैं उसको बापस patient के body में डाल देते हैं जो बापस immunization को बढ़ाने में help करेगा तो इस तरह से हम लोग use करते हैं gene therapy का इसका और भी uses है even मैंने आपको पहले ही बता दिया था जी जीन therapy का uses आप बहुत सारे चीजों में कर सकते हैं जैसे growth hormone के लिए कर सकते हैं हम लोग हम लोग यह interferon के treatment के लिए कर सकते हैं तो यह सारे चीजों में हम लोग इसका use कर सकते हैं तो इस तरह से मुझे आसा है कि यह सारा topic आपको अच्छे रंग से समझ में आ गया होगा अब इसके बाद का जो हमारा वीडियो होगा वो हम लोग बायो टेक्नलाजी के फर्दर आगे का application से देख लेंगे तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का एड़ो फिचर पीज यह मेरे चैनल पर बने रहने के लिए थैंक्यू